ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम। दोस्तों, अभी हम Review करने वाले हैं Jahaan Chaar Yaar का। कल 16 सितंबर को ये फिल्म थिएटर में रिलीज़ हुई है, बहुत ही लिमिटेड स्क्रीन्स पर। आ, हमारे यहाँ पर बस एक ही शो इसे मिला हुआ था, तो आज मैं इसे देख कर आया हूँ 17 सितंबर को। जाने से पहले ही पता था कि एक बहुत भयानक टॉर्चर झेलने के लिए जा रहा हूँ, तो बड़ा ढाढ़स बंधा कर अपने आप को मैं आज ये फिल्म देखने के लिए गया था। तो फिल्म के राइटर और डायरेक्टर है कमल पांडे और फिल्म में मुख्य भूमिका में है Swara Bhaskar, मेहर विज, शिखा तलसानिया, पूजा चोपड़ा, मनीष चौधरी, गिरीश कुलकर्णी आदि आदि। तो एक बार मैं आ, इस फिल्म का जो एक संक्षेप में विवरण बुक माई शो पर लिखा हुआ है उसका हिंदी अनुवाद करके मैं आपको पढ़कर बताता हूँ। ये चार महिलाओं की कहानी है जो सिर्फ मध्यम वर्ग की गृहिणी होने के घुटन से मुक्त होने का विकल्प चुनती है और कुछ दिनों के लिए अपने शर्तों पर थोड़ा जीने का फैसला करती है। ये चार दोस्तों की एक ऐसी कहानी है जो उनके अनएक्सपेक्टेड ऐसे एडवेंचर को दिखाती है। ये उनकी वेकेशन की छुट्टी की कहानी है जो एक मासूम से झूठ के साथ शुरू होती है, मस्ती में बदल जाती है और बाद में एक जीवन और मृत्यु के अंधेरे खेल में फंस जाती है। और ये जो उनकी छुट्टी है, यात्रा है पूरी, वो फाइनली अंत में उन्हें अपनी आवाज़ और पहचान खोजने में मदद करती है, उनकी वॉइस और आइडेंटिटी खोजने में मदद करती है। देखिए, इस सिमिलर थीम पर आधारित आजकल कई आज तक कई सारी फिल्में बनी हुई है। बॉलीवुड को छोड़िए, इवन मराठी फिल्म इंडस्ट्री को भी अगर मैं देखूं तो पिछले कुछ समय में मैंने ऐसी दो फिल्में देखी है। एक तो गर्ल्स नाम की और दूसरी झिम्मा नाम की, अभी कुछ समय पहले ही रिलीज़ हुई थी। और देखिए, इन जैसी जितनी भी फिल्में होती है उनकी जो थीम होती है वो लगभग एक जैसी होती है। कुछ महिलाएं होती है वो अपने परिवार के जो भी सास ससुर पति वगैरह है उनकी कथित पेट्रियार्कल सोच से वो बहुत परेशान होती है। जैसा कि यहाँ पर शब्द उपयोग किया है, मध्यम वर्गीय गृहिणी होने की घुटन से उन्हें मुक्त होना होता है, पारिवारिक बंधनों को तोड़ना होता है, परिवार की जो घिनौनी रिग्रेसिव कंजर्वेटिव पिछड़ी हुई और पेट्रियार्कल सोच है उन बंधनों को उन्हें तोड़ना होता है। और फिर उन बंधनों को तोड़ तोड़ कर वे कहीं पर ट्रिप के लिए जाते हैं और वहाँ जाने के बाद में उन्हें अपनी ट्रू आइडेंटिटी, अपनी आवाज़, अपनी पहचान प्राप्त होती है। वैसे ये बात मैं कभी समझ नहीं पाया कि भाई ऐसे कुछ मौज मस्ती करने से कैसे अपनी ट्रू आइडेंटिटी का पता चलता है। ये तो मैं आज तक नहीं समझ पाया कि भाई मौज मस्ती करने से अपनी पहचान प्राप्त होती है।
हालांकि इसमें से जो मैंने झिम्मा का उदाहरण दिया वो एक थोड़ी सी डिफरेंट थी, उसमें पेट्रियार्की के नाम से छाती नहीं कूटी गई थी, ये एक वहाँ पर एक थोड़ा सा डिफरेंस था उसमें। पर हाँ, उसमें भी लंदन में लंदन में कई सारी महिलाएं उसमें लंदन में जाती है वेकेशन के लिए, और वहाँ जाने के बाद में फिर वही ड्रिंक वगैरह करना, पीरियड, पैड्स वगैरह ऐसे शब्दों को ज़ोर ज़ोर से चिल्लाना। पता नहीं ये पैड्स वगैरह ये शब्द ऐसे ज़ोर से चिल्लाने से कैसे ट्रू आइडेंटिटी प्राप्त होती है या इसमें कौन सा फ्रीडम होता है, ये तो मेरी तो कम से कम समझ से परे है। पर हाँ, ये एस, इस प्रकार की लाइफस्टाइल या इस प्रकार से मौज मस्ती करने को ही ट्रू आइडेंटिटी प्राप्त होना कुल मिलाकर दिखाया जाता है। सबसे पहली बात तो ये जो लिबरल्स या वोक जो लोग होते हैं उनके अनुसार जो उनकी एक मान्यता होती है कि भाई जो महिलाएं हैं उनकी विवाह में अपनी कोई आइडेंटिटी नहीं होती, अपनी कोई पहचान नहीं होती, ये बात भी मेरी समझ से परे है। भाई पति हो या पत्नी हो, वे दोनों ही दो पहियों की तरह होते हैं किसी साइकिल के, और वे दोनों ही एक अपने परिवार के उनके अपने अपने कोई कर, कुछ कर्तव्य होते हैं, उन कर्तव्यों का उन्हें पालन करना होता है। ऐसी फिल्मों में कई बार ये एक डायलॉग हमें सुनने को मिलता है कि भाई जो पुरुष होते हैं वे तो मौज मस्ती मार करते रहते हैं, पर जो पत्नी होती है वो या जो महिलाएं होती है उन्हें मौज मस्ती नहीं करने दी जाती। मतलब भाई <laughs> पता नहीं, मतलब इनके कुछ वो अपने कुछ एलिट सोसाइटी वगैरह में ऐसा कुछ होता होगा तो पता नहीं। एक सामान्य मध्यम वर्गीय परिवार में आज भी आप जाकर देख लीजिए, वो परिवार तीन चार वर्षों में कहीं पर उन्हें घूमने के लिए भी जाना होता है ना, ट्रिप पर जाना होता है ना, तो तीन चार वर्ष वे लोग प्लानिंग करते हैं, पति हो पत्नी हो दोनों ही थोड़े थोड़े पैसे जमा करते हैं कि यार हम कहीं पर जाएंगे, तीन चार वर्ष बाद थोड़े से पैसे जमा हो जाएंगे, सेविंग्स को लेकर हम अपने बच्चों के साथ में या परिवार के साथ में चलिए कहीं पर घूमने के लिए जाएंगे। पति अलग से कहीं पर जाकर मौज मार रहा है और इस बात को बिल्कुल जनरलाइज कर देना, हाँ, ये जैसे हर घर की ही यही बात है कि भाई पति बस मौज मार रहा है बाहर, वो तो बस मतलब उसके कोई अपने कर्तव्य ही नहीं है, उसकी अपनी कोई जिम्मेदारी नहीं है। ये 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 इस बात को ऐसे जनरलाइज करके दिखाना, ये तो पता नहीं कहाँ से सूझती है ये सारी बातें, मेरी तो समझ से परे हैं। जबकि हम ऐसे देश में रहते हैं जहाँ पर ज़्यादातर गृहिणियाँ, लगभग नब्बे प्रतिशत गृहिणियाँ स्वयं रोजगार से पैसे कमाती है किसी ना किसी प्रकार से, चाहे वो ब्यूटी पार्लर चलाना हो या सिलाई मशीन का काम करना हो या फिर फरसान बनाकर, लड्डू बनाकर, अचार बनाकर, पापड़ बनाकर बेचना हो, या फिर कहीं पर जॉब करनी हो, या फिर टीचर, कई सारी महिलाएं टीचर होती है, या फिर घर का शॉप चलाना हो, या पति के साथ खेती में काम करने के लिए जाना हो, या किसी कंस्ट्रक्शन साइट पर मिट्टी या पत्थर उठाना हो, आप देखेंगे भारतीय गृहिणियां किसी न किसी प्रकार से स्वयं रोजगार से पैसे कमाती है ताकि पति के कंधे के साथ कंधा मिलाकर वे अपना कोई ना कोई परिवार में सहयोग दे पाए। पति हो पत्नी हो, वे दोनों ही दो पहियों की तरह होते हैं, उनके अपने अपने कुछ कर्तव्य होते हैं विवाह में, अपने परिवार के प्रति, अपने विवाह की संस्था के प्रति, जो उन्होंने विवाह किया एक दूसरे के प्रति जो उन्होंने वचन दिए हुए हैं उसके प्रति उनका कुछ कर्तव्य होता है, उनके बच्चों के प्रति उनका कुछ कर्तव्य होता है। और ये कर्तव्य अगर किसी को बंधन लगते हैं, ये सारी बातें अगर किसी को रिग्रेसिव लगती है, पिछड़ी हुई लगती है, आ, तो भाई उन्हें विवाह की संस्था में पढ़ना ही नहीं चाहिए। आप रहिए, अलग रहिए, विवाह की संस्था में जाइए ही मत। फिर आप जो भी अपना जो कुछ मौज मस्ती करना है, जो जो कुछ भी आपकी लिबरेट आप होना चाहते हैं, जो कुछ आप जिस बात को फ्रीडम समझ रहे हैं, या मल्टीपल पार्टनर्स या सेक्स बड़ी फक बड़ी, जिन बातों को आजकल की फिल्मों में बहुत प्रमोट किया जाता है, जैसे भी आप आप लाइफस्टाइल जीना चाहते हैं आप जिए ना भाई, पर विवाह की संस्था का कम से कम मजाक मत उड़ाइए। एक पति हो पत्नी हो, उनके अपने अपने कुछ कर्तव्य होते हैं और दोनों को ही अपने विवाह के प्रति समर्पित होना पड़ता है। उन बंधनों को आप छाती कूट के, आप छाती कूट रहे हैं भाई ये बंधन है वो बंधन है, तो हाँ होते हैं विवाह में बंधन, आप एक परिवार में होते तो हाँ होते हैं आप अपने कुछ कर्तव्य, और उन कर्तव्यों से भागना, व्यभिचार को किसी न किसी प्रकार से जस्टिफाई करना, कुछ ऐसे कैरेक्टर्स लिखना कि आप उस व्यभिचार को किसी न किसी प्रकार से जस्टिफाई कर पाए। या नेटफ्लिक्स पर काफ़ी सारा कंटेंट, काफ़ी सारी फिल्में आई हुई है, आप देख लीजिए। पति को या तो नपुंसक दिखाया जाएगा या अत्याचारी दिखाया जाएगा, या वो अपनी पत्नी को शार बिस्तर पर खुश नहीं कर पा रहा, शारीरिक सुख नहीं दे पा रहा, काम में बहुत बिजी है। इस प्रकार के कैरेक्टर्स बार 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 लिखे जाते हैं। नेटफ्लिक्स इंडिया का तो आप कंटेंट उठाकर देख लीजिए, ज़्यादातर कंटेंट आपको ऐसा ही मिलेगा। और फिर इसकी आड़ में पत्नी के एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर को जस्टिफाई करना, इसके अलावा कुछ सूझता नहीं है क्या भाई? यहाँ पर भी मतलब जो पति के कैरेक्टर, जो चार महिलाएं दिखाई है, उनमें से एक महिला को थोड़ा सा उन्होंने वो डोमिनेट कर रही है पत्नी पर, ऐसा दिखाया है। और बाकी की जो तीन फ्रेंड्स हैं, तीन महिलाएं हैं, उनके लिए जैसा कि शब्द उपयोग किया है, मध्यम वर्गीय गृहिणी होने की घुटन से विमुक्त होना चाहती है। और फिर ये सारे चारों के चारों जो मित्र है, गृहिणियां हैं, वे गोवा जाती है ट्रिप के लिए। अब इसके बाद जैसा कि आपने ट्रेलर में भी देखा होगा, ये चारों की चारों महिलाएं अपने परिवार के बंधनों से, पतियों के बंधनों से बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाती है। एक पति को नपुंसक दिखाया है, एक पति को पत्नी की बिल्कुल केयर नहीं है, वो बस उसे काम के लिए यूज़ कर रहा है। एक ऐसा पति है जिसका बाहर कहीं पर दूसरी महिला के साथ में चक्कर चल रहा है। तो ये सब कुछ बहुत फ्रस्ट्रेट हो जाती है। और फिर वहाँ पर एक वो विदेशी लड़के को, एक गोरे बंदे को वहाँ पर वो बुलाते हैं डांस वगैरह करने के लिए। और इसके बाद में एक बहुत ऐसी कुछ दुर्घटना हो जाती है और वो चारों की चारों ये जो महिला है वो वहाँ पर फंस जाती है। और फिर आगे क्या होगा वो आपको फिल्म देखनी पड़ेगी जानने के लिए। अब फिल्म के सब्जेक्ट को साइड में रखकर अगर केवल तांत्रिक दृष्टि से हम फिल्म की तरफ देखें तो भी फिल्म का जो डायरेक्शन था वो बहुत ज़्यादा बचकाना था। आ, फिल्म के एंडिंग में जो एक सस्पेंस वो रिवील करते हैं आ, वो भले ही हम प्रिडिक्ट नहीं कर पाते, पर फिर भी हमारा फिल्म में कहीं पर भी इंटरेस्ट नहीं बनता कि यार इन चारों महिलाओं के साथ क्या होगा आगे जाकर, या वो जब उनके ऊपर एक संकट आता है तो उसके बाद भी वो कैसे बच पाएंगी या क्या होगा। कहीं पर भी उन कैरेक्टर्स के साथ हम कनेक्ट नहीं हो पाते या हम उनके साथ जुड़ नहीं पाते, उनके साथ आगे क्या होगा ये जानने की उत्सुकता हमारे अंदर नहीं बन पाती। और जो ओवरऑल डायरेक्शन था वो बहुत ज़्यादा बचकाना था। इवन कुछ जगहों पर किसी बी ग्रेड फिल्म को हम देख रहे हैं ऐसा भी लगता है। बाकी परफॉर्मेंसेस हो या म्यूजिक हो, हर प्रकार से फिल्म हमें बस डिसअपॉइंट ही करती है।
मैं Jahaan Chaar Yaar को दूंगा zero out of ten stars. Parental guidance की बात करें तो फिल्म में कोई सेक्स, न्यूडिटी, वायलेंस नहीं है। सेंसर बोर्ड ने फिल्म को यूए सर्टिफिकेट दिया हुआ है। बाकी दोस्तों, आपने अगर गलती से इस फिल्म को देख लिया है तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।